क्या था पूना पैक्ट जिसका हो रहा है देश भर में विरोध? 24 सितंबर का दिन भारत के इतिहास में बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है। आज के दिन देश की बहुत बड़ी आबादी के लिए एक समझौता हुआ था। 24 सितंबर को ही पुणे की यरवदा जेल में mahatma gandhi और डॉक्टर baba saheb bheem rao ambedkar की बीच पूना पैक्ट हुआ था। पूना पैक्ट mahatma gandhi और डॉक्टर baba saheb bheem rao ambedkar बीच पुणे की यरवदा सेंट्रल जेल में 24 सितंबर 1932 को हुआ था। पूना पैक्ट समझौता वो था जिसने एक बड़े शोषित वर्ग को प्रभावित किया। baba saheb bheem rao ambedkar गोल मेज सम्मेलन से जो अधिकार अछूतों के लिए लेकर आई, gandhi ने उन अधिकारों के खिलाफ भूख हड़ताल कर दी और इन अधिकारों को रद्द करने का प्रस्ताव रखा। अंग्रेजी सरकार ने इस समझौते को मैकडोनाल्ड अवार्ड संशोधन के रूप में अपनी अनुमति प्रदान की थी। इसके अंतर्गत अछूतों को पृथक निर्वाचन के साथ साथ और भी कई अधिकार दिए गए थे, लेकिन पूना समझौता में अछूत वर्ग के लिए पृथक निर्वाचन मंडल को रद्द कर दिया गया था और gandhi ने अपनी शर्तों पर यह समझौता किया। इस समझौते ने अछूतों वर्ग के लिए आरक्षित सीटों की विधानमंडलों में 71 से बढ़कर 147 और केंद्रीय विधायिका में कुल सीटों की 18% तक कर दिया गया। gandhi जी उस समय पूना की यरवदा जेल में थे। मैकडोनाल्ड अवार्ड की घोषणा होते ही gandhi ने अपने पहले को प्रधानमंत्री को पत्र लिखा और इसे बदलवाने की मांग की, लेकिन जब उनको लगा कि उनकी मांग पर कोई अमल नहीं किया जा रहा तो वह आमरण अनशन पर बैठ गए। उन्होंने गोलमेज सम्मेलन में ही अछूतों के पृथक निर्वाचन का विरोध किया। उन्होंने कहा कि मैं पृथक निर्वाचन का विरोध करता हूं और इसे रोकने के लिए अपनी जान की बाजी लगा दूंगा। डॉक्टर baba saheb ambedkar के सामने इसे बदलवाने के लिए लड़ गए, जिससे बाबा साहेब बहुत दुखी हुए। उनका कहना था कि अच्छा होता कि gandhi जी देश की स्वतंत्रता के लिए अनशन करते, लेकिन यह बेहद अफसोसजनक है कि उन्होंने अछूतों के अधिकारों के विरोध में अनशन किया, जबकि भारतीय ईसाइयों, मुसलमानों और सिखों को मिले पृथक निर्वाचन के अधिकारों से तो gandhi जी को कोई आपत्ति नहीं है, जिसके साफ पता चलता है कि उन्हें सिर्फ अछूतों के अधिकारों से दिक्कत थी। जब अनशन के चलते gandhi की तबीयत लगातार बिगड़ने लगी, gandhi के प्राणों पर भारी संकट आ गया। पूरे हिंदू समाज में डॉक्टर ambedkar का दुश्मन बन गया, जिसके चलते बाबा साहेब के जगह जगह पुतले फूके गए और उन्हें धमकियां मिलनी शुरू हो गईं। लोग बाबा साहेब को धमकाने की कोशिश कर रहे थे, gandhi जी की जान गई तो अच्छा नहीं होगा। अलग अलग जगहों पर अछूतों पर हमले किए गए। सर्वेक्षणों से अछूतों की बस्तियों को जलाना शुरू कर दिया गया।
देश में बढ़ते दबाव को देख बाबा साहब 24 सितंबर 1932 को शाम 5 बजे यरवदा जेल पहुंचे। यहां गांधी और डॉक्टर ambedkar के बीच समझौता हुआ, जो बाद में पूना पैक्ट के नाम से जाना गया। इस समझौते ने डॉक्टर ambedkar ने अछूतों को मैकडोनाल्ड अवार्ड में मिले पृथक निर्वाचन के अधिकार को छोड़ने की घोषणा की। बाबा साहेब पूना पैक्ट से खुश नहीं, लेकिन वह बहुत मजबूर हो चुके थे। मजबूरी बस बाबा साहेब ने रोते हुए पूना पैक्ट पर साइन किए। इस तरह बाबा साहेब ने पूना पैक्ट पर साइन करके गांधी जी को जिंदगी दी।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।